हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाएंगे bafauri की सब्ज़ी। तो यह अक्सर गांव में बनता है। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने मटर के दाल लिए हैं, उसे भिगो के रख दी मैं, अच्छे से भीग चुका है। तो इसे मैं पीस लेती हूँ मिक्सी जार में डाल के। तो देखिए इतना बारीक हमें पीसना है, थोड़ा हल्का सा दरदरा ही रहने दें इसे। और मैं इसमें डालूँगी नमक और थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा हींग। तो नमक, हल्दी, हींग डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है। और मैं इसमें कुछ नहीं ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो कटे हुए बारीक प्याज भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से बनते चले आए हैं ये bafauri की सब्ज़ी, तो उसी तरीके से मैं बना रही हूँ। तो यहाँ मैं एक पतीले में पानी रख दी हूँ, अच्छे से उबल रहा है पानी। और मैं एक छन्नी रखी हूँ। तो पहले हम इसे छोटे-छोटे जैसे हम पकौड़े बनाते हैं उसी तरीके से मैं इसमें रखूँगी और ये अच्छे से उबल जाएंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इसे मैं रख दी हूँ पाँच से दस मिनट के लिए। तो देखिए ये अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसके लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ मैं ली हूँ सौंफ, जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची, थोड़ा सा मैं ली हूँ जावित्री, एक मैं बड़ी इलायची ली हूँ। तो इतने ही मसाले चाहिए और ज़्यादा नहीं। और यहाँ ली हूँ मैं हरी मिर्ची, लहसुन और प्याज। तो इन सब का मैं पेस्ट बना लेती हूँ। तो देखिए मसाला तो रेडी हो चुका है और मैं ये bafauri जो है इसे मैं इस तरीके से काट लेती हूँ। एक में चार भाग करना है। अगर इस तरीके से काटेंगे तो थोड़ा बड़ा रहेगा ये। तो इसी तरीके से मैं काट लेती हूँ और एक साइड में रखी हूँ तेल को गरम करने के लिए। तो पहले हम इसे अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। तो देखिए मैं इसे सरसों के तेल में बना रही हूँ। आप जो तेल खाते हो उसमें बना सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में इसका अलग ही स्वाद रहता है। तो इसी तरीके से मैं सारे पीसेस को फ्राई कर लेती हूँ एक अच्छा कलर आने के लिए। तो इसी तरीके से आप लोग भी ज़रूर बनाएं bafauri की सब्ज़ी। तो अक्सर ये हमारी दादी नानी सब बनाती हैं, तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है।
तो देखिए इसी तरीके से मैं फ्राई कर लेती हूँ सारे पीसेस को। तो यहाँ मैं उसी तेल में डाल दी हूँ दो से तीन इलायची और दो तेज़ पत्ते और दो दालचीनी के टुकड़े और एक मीडियम साइज़ का प्याज कटा हुआ। तो प्याज की अच्छी कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। तो प्याज फ्राई हो चुका है तो सारे मसाले मैंने जो आपको दिखाए थे वो मैं इसमें ऐड कर दी हूँ। और मैं इसमें डालूँगी दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इसे मैं पीस के ली हूँ। इसे मैं दिखाना आप लोग को भूल गई थी। तो इससे बहुत ही चटपटा बन के तैयार होता है तो ज़रूर से इसी तरीके से बनाएं आप लोग भी। तो इसमें डाल दूँगी मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच मैं डालूँगी इसमें धनिया पाउडर और स्वाद के हिसाब से इसमें मैं ऐड करूँगी लाल मिर्ची पाउडर, क्योंकि मैंने हरे मिर्ची का भी यूज़ की हूँ इसमें। और स्वाद के हिसाब से इसमें डालूँगी मैं नमक। तो अच्छे से इसे मिक्स कर दूँगी मैं। नमक आप अपने हिसाब से इसमें ऐड करें और थोड़ा सा पानी डाल के और ढक्कन लगा के इसे मैं पकने के लिए रखूँगी कि अच्छे से मसाला पक जाए। तो देखिए मसाला पक चुका है और ये मैं भून रही हूँ अभी मसाले को। देखिए तेल ऊपर आ चुका है। तो ये भुन चुका है, इसमें मैं पानी डाल दूँगी ग्रेवी के लिए। तो अच्छे से मिक्स कर दूँगी मैं और उसके बाद मैं इसे ढक्कन लगा के रखूँगी कि एक उबाल आ जाए। तो उसके बाद इसमें हम जो हमने बनाए हैं bafauri वो इसमें ऐड करूँगी। तो अगर ये बना के आप लोग खाएंगे तो इसके आगे मटन मच्छी सब बेकार है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो पानी में उबाल आ चुका है, इसमें मैंने जो फ्राई किए हुए bafauri है वो भी ऐड कर रही हूँ अभी। तो इसे डाल के ज़्यादा देर पकाना नहीं है, बस एक उबाल आ जाए उसके बाद मैं गैस बंद कर दूँगी। तो देखिए रेडी हो चुका है और देखिए देखने में कितना टेस्टी लग रहा है। तो ज़रूर से आप लोग भी बनाएं। तो इसे मैं डिश आउट करके आप लोग को दिखाती हूँ। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।